पूरी दुनिया में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का चर्चा है। हम कैसे मुसलमान हैं कि कुछ लोग हमसे नफरत करते, कोई हमें बेईमान कह रहा है आज की तारीख में, कोई शराबी कह रहा है, कोई अय्याश कह रहा है, कोई डाकू कह रहा है। हम कहां थे और कहां पहुंचे? क्या किया है हमने, पता है कुछ? कभी रसूलुल्लाह को पढ़ा है? हद तो ये है, मकसद तो छोड़ दो, मकसद तो बहुत बड़ी बात है Islam का। ये जो फर्ज नमाजें हैं, ये जो ज़कात है, ये जो मस्जिद है, ये जो तरीका हमारे पास मौजूद है, ये क्यों बनाया हमको ये भी पता नहीं, ये भी पता नहीं हमें किस खुश ख्याली में जिंदगी गुजार रहे हैं। अभी हम लोग आ रहे थे रास्ते में एक जगह मगरिब की नमाज पढ़ी मैंने, किसी मस्जिद में, याद नहीं है नाम मुझे उस इलाके का, नमाज पढ़ी तो कारपेट जो था दो तीन जगह से फटा हुआ था, और जो मुसल्ला लाके दिया गया जो इमाम साहब इस्तेमाल करते होंगे, उसमें जहां सजदा किया जाता है वहां सर पे तेल लगने की वजह से उतना हिस्सा काला हो गया था, बाकी सारा मुसल्ला चमक रहा है, उसमें से बदबू आ रही है, दीवारों के ऊपर मिट्टी है, Quran पाक बेतरतीब रखे हुए हैं। भाई कौन सा Islam चाहते हो, कौन सा Islam ढूंढ रहे हो? ये किसने समझाया कि मजहब ऐसा होता है, दीन ऐसा होता है? एक मर्तबा की बात है, वालिद मोहतरम शेर Islam मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह के साथ सफर पे थे, तो मुझे कहीं जाना था, तो रास्ते में एक मस्जिद में रुके, पांच सात लोग मिल गए, कहने लगे हजरत जी बस कुछ बता दो। हमने कहा भाई इतना वक्त नहीं है कि आपको लंबी चौड़ी गुफ्तगू की जाए, छोटी सी बात आपसे पूछता हूं, मुझे आप ही बता दो। कहने मौलवी साहब तुम पूछ लो, क्या पूछते हो? तो मैंने उन्हें कहा आहिस्ता से बताऊं, राज की बात है, आहिस्ता से बताऊं, रिकॉर्ड तो हो ही जाएगी, सुन ले और भी कोई बात नहीं। तो मैंने उनसे कहा कि ये जो आपकी मस्जिद के इस्तिंजे खाने में बीड़ियों के हजारों टुकड़े पड़े हैं, ये किस सरकार ने कहा कि मस्जिद में आके नशा किया? किसने कहा? सारा जिंदगी यही रोते रहोगे कि हम बड़े परेशान हैं, हम बड़े परेशान हैं, अपने गिरेबान में कभी झांका ही नहीं कि परेशान क्यों हैं।
वजह क्या है? नबी अलैहिस्सलाम ने एक दीन अता फरमाया। रसूलुल्लाह जब आए, आपको किसी ने गलत बता दिया कि मक्के में बुरा हाल था। सिर्फ मक्के में बुरा हाल नहीं था, मक्के से पाँच सौ किलोमीटर यशरब है जिसको आज मदीनतुन नबी कहते हैं, वहां का शमून यहूदी हर एक नई दुल्हन को एक हफ्ता अपने घर में रखता है। वहां से एक हजार किलोमीटर कैसरो किसरा है, वहां के बादशाह जिसे आज ईरान और इराक कहते हैं, वो लोगों की गर्दनें इसलिए उतरवाते हैं कि हमारे बच्चे खुश होते। वहां से दो हजार किलोमीटर ताशकंद और बुखारा है जिसको साउथ अफ्रीका कहते हो, वहां के बादशाह लोगों के पैरों में बेड़ियां डलवाते हैं कि इनको मंडियों में ले जाके जानवरों की तरह बेचना है। सिर्फ मक्के के हालात नहीं खराब थे, दुनिया का कोई ऐसा मुल्क नहीं था। और रसूलुल्लाह ने आके क्या किया फिर? पता है आपको Islam का मकसद क्या है? आपको Islam का मकसद पता है? नहीं पता। अब आप इस बात को जो समझ गए कि नियत यहां बांधो तब भी नमाज हो जाएगी, नियत यहां बांधो तब भी नमाज हो जाएगी, नियत पेट में बांधो तब भी हो जाएगी, रफादैन करो तब भी, रफादैन ना करो तब भी, दाढ़ी बड़ी हो तब भी, छोटी हो तब भी। और मुसलमानों, जो जरूरतें थोड़ी बहुत आगे पीछे होके चल जाती हैं उन पर तुम एक दूसरे का गिरेबान पकड़ते हो और Islam का जो अव्वलीन मकसद है वो तुम्हें याद ही नहीं। इससे बड़ी बदकिस्मती क्या हो सकती है? जो जरूरतें आगे पीछे होके चल जाएंगी उन पे आप दस्ते गिरेबान हैं, उन पे आप एक दूसरे को मार रहे हैं, उन पे आप एक दूसरे पे तनकीद कर रहे हैं। और जो Islam का मकसद है वो पता ही नहीं। आओ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मालूम करते हैं। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को Allah ताला ने खबर दे दी, जिब्राईल अमीन आके बता दिए कि आपकी ऐलान कर दिया गया, आज से आप दुनिया को बताएं कि आप खातिमुन नबीयीन हैं, आप इमामुल अंबिया हैं, आप Allah के रसूल हैं, आप पैगंबर बन के आए हैं, आज से आप बताएं। और सबसे पहले किसको बताया? सबसे पहले किसको बताया? हम सब की माँ अम्मी आयशा, अम्मी खदीजतुल कुबरा रजी Allah ताला अन्हा को। जब हमारी माँ, मुसलमानों की माँ अम्मी खदीजत रजी Allah ताला अन्हा को बताया तो उन्होंने रसूलुल्लाह के हाथ पर रख के हाथ कहा था कि या रसूलुल्लाह, मैं तो आप पर ईमान ले आई। सबसे पहले कौन मुसलमान हुआ जी? हम सब की माँ अम्मी खदीजतुल कुबरा रजी Allah ताला अन्हा मुसलमान हुई। और फिर एक और बंदा है जिसको रसूलुल्लाह ने बताया कौन है, वो सिर्फ ईमान लाने के वक्त दोस्त नहीं बना, रसूलुल्लाह के बचपन के दोस्त, रसूलुल्लाह के गम के दोस्त, रसूलुल्लाह के खुशी के दोस्त, रसूलुल्लाह के गार के दोस्त, रसूलुल्लाह के हिजरत के दोस्त, रसूलुल्लाह के बदर के दोस्त, और मुसलमानों में सबसे बड़े मुसलमान कौन? सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी Allah ताला अन्हु। जब उनको पता लगा, उन्होंने भी कहा या रसूलुल्लाह कोई माने या ना माने मैं आप पर ईमान ले आया। और फिर फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने सैयदना बिलाल आते हैं। कौन बिलाल? जो हबशी हैं, जो गुलाम हैं, जो काले हैं, जिनके मोटे मोटे होंठ हैं। उन्होंने भी कहा या रसूलुल्लाह मैं आपके साथ हूं। फिर चौथे नंबर पे सारे परिवार वालों को बुलाया नबी अलैहिस्सलाम, इकट्ठा किया, दावत की और बताया मैं खुदा का रसूल हूं, मेरा साथ दो। सारे के सारे चुप हो गए दावत खा के। सबसे पीछे एक बंदा है, एक बच्चा है जिसकी अभी उम्र छोटी है, उसने पंजों के बल अपनी एड़ियां ऊपर उठाई और फिर दोनों हाथ हवा में उठाए और पीछे से आवाज मारी, लब्बैक या रसूलुल्लाह। कौन है पीछे? कौन खड़ा है पीछे? जिसने छोटी सी उम्र में दोनों हाथ हवा में लहरा के नारा मारा कि या रसूलुल्लाह मैं आपके साथ हूं। कौन है मुसलमानों? वो हजरत सैयदना मौला अली रजी Allah ताला अन्हु की ज़ात गिरामी है। अब जब ये लोग मुसलमान हुए ना, तो फिर इन्होंने पूछा था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूलुल्लाह आप पर ईमान ले आए, आपका कलमा पढ़ लिया, आपके रब को रब माना, अब करना क्या है? करना क्या है भाई? Islam का मकसद बयान हो रहा है, करना क्या है? Allah के नबी से इन्होंने पूछा या रसूलुल्लाह आपको मान लिया, आपके रब को मान लिया, करना क्या है? कुर्बान जाऊं मोहम्मद रसूलुल्लाह से। फरमाया जिसने कलमा ला इलाहा ला इलाहा मोहम्मदुर पढ़ लिया, फरमाया जिसने एक Allah को मान लिया और रसूलुल्लाह की इताअत का ऐलान कर दिया, अब उस पर लाजिम है, अब उस पर जरूरी है, अब उस पर कंपलसरी हो गया। क्या लाजिम हो गया या रसूलुल्लाह? फरमाया जिसने Allah और उसके रसूल को मान लिया ना, उस पर लाजिम है कि वो दुनिया के तमाम इंसानों को बराबरी का दर्जा देगा।
हमारा मकसद क्या है? Allah और उसके रसूल के ईमान के साथ दुनिया में क्या करना है भाई? बराबरी के पैगाम देने हैं, बड़े और छोटे का, अमीर और गरीब का, गोरे और काले का।